आज मैं अनुपात और समानुपात पढ़ाने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। पहला नंबर प्रश्न है छत्तीस अनुपात 121 का वर्गमूलानुपात है, यानी कि वर्गमूल निकालना है। तो 36 का वर्गमूल 6 होगा और 121 का वर्गमूल 11 होगा। तो देख लीजिए इसका आंसर कहां पर है, यानी कि 6 अनुपात ग्यारह, ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न दूसरा नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या बोल रहा है, दो अनुपात तीन का वर्गानुपात क्या होगा, यानी कि आपको इसमें वर्ग निकाल देना है। तो दो का वर्ग कितना होगा, चार होगा और तीन का वर्ग नौ होगा। तो इसका आंसर देख लीजिए चार अनुपात नौ कहां पर है, तो सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या बोल रहा है, सत्ताईस अनुपात आठ का घन मूलानुपात है, यानी कि घनमूल निकालना है। तो 27 का घनमूल तीन होता है और आठ का घनमूल दो होता है। तो देख लीजिए इसका आंसर कहां पर है, तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो कहां पर है, यानी कि बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न चार नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या बोल रहा है, एक अनुपात तीन का घनानुपात कितना होगा, यानी कि यहाँ पर घन आपको निकालना है। तो एक का घन एक ही होगा और तीन का घन कितना हो जाएगा, तो तीन का पावर तीन, घन का मतलब पावर तीन देना है, तो कितना होगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि यहाँ पर सत्ताईस होगा। एक अनुपात सत्ताईस, तो देख लीजिए एक अनुपात सत्ताईस कहाँ पर है, बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न पांच नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। तो इसमें क्या बोल रहा है, पांच अनुपात तीन, छह अनुपात चार, दो अनुपात तीन का मिश्रित अनुपात कितना है। अब आपको क्या करना है, सभी को बटा में लिखना है और गुना में लिखना है और गुना कर देना है, यानी कि ऊपर वाला को एक साथ गुना करना है, नीचे वाला को एक साथ गुना करना है। एक बार आपको लिखने के लिए समझना है। तो पांच अनुपात तीन है तो आपको लिखना है पांच बटे तीन, इसके बाद गुना छः अनुपात चार है तो आपको बटा में इस तरीके से लिखना है, फिर से गुना, इसके बाद दो अनुपात तीन है, इस तरीके से आपको लिखना है। ऊपर वाला को ऊपर के साथ गुना, नीचे वाला को नीचे के साथ गुना कर देना है, मिश्रित अनुपात आ जाएगा। हाँ, एक चीज आपको ध्यान देना है, अगर कुछ कट रहा है तो आपको काट लेना है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए दो दूना चार ये कट गया है और दो तिया छः और तीन से तीन तीन ये कट गया है, तो ऊपर में कितना बच गया, ऊपर में पाँच बच गया और नीचे में यहाँ पर तीन बच गया। तो इसको आप अनुपात में लिख देना है, तो पाँच अनुपात तीन हो जाएगा। देख लीजिए पाँच अनुपात तीन कहाँ पर है, तो ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न छह नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पाँच तथा बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात चार, तो ए अनुपात सी कितना होगा, आपको ज्ञात करना है ए अनुपात सी।
ए अनुपात सी ज्ञात करना है तो आपको इस तरीके से लिख लेना है, ए बटे सी लिखना है। अब आपको कैसे लिखना है, तो ए से स्टार्ट करना है, ए बटे बी लिखना है। समझने का प्रयास कीजिएगा और आपको गुना करते जाना है। जैसे यहाँ पर ए बटे बी लिखे तो आपको बी से स्टार्ट करना है, बी बटे सी, और यहाँ पर सी है तो आपको सी तक ही जाना है। अगर यहाँ पर डी रहेगा तो डी तक जाना है, अगर यहाँ पर ई रहेगा तो ई तक आपको जाना है। अब यहाँ पर देखिए, जैसे हम लोग को निकालना है ए अनुपात सी का वैल्यू निकालना है, यानी कि ए बटे सी का वैल्यू निकालना है। अगर हम इसको काट देंगे तो यहाँ पर ए बटे सी ही बचेगा। तो इस तरीके से आपको लिखना है और इस तरीके से लिखने से फायदा क्या है, जैसे ए अनुपात बी का वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है, ए अनुपात बी का वैल्यू कितना है, दो अनुपात पाँच है, तो आप यहाँ पर दो बटे पाँच लिख सकते हैं गुना। अब यहाँ पर देखिए बी अनुपात सी लिखा होगा, यानी कि बी अनुपात सी कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात चार है, तो यहाँ पर आपको तीन अनुपात चार रख देना है। जो कट रहा है काट लेना है, अगर नहीं कट रहा है तो डायरेक्ट गुना कर देना है। तो यहाँ पर देखिए कट रहा है दो दूना चार, तो कितना हो जाएगा। अब किसी से नहीं कटेगा तो ऊपर में कितना है, तीन है और नीचे में दस है। अब आपको समझना है इधर में ए बटे सी है तो आप लिख सकते हैं ए अनुपात सी लिख सकते हैं, और इधर में कितना है, तीन बटे दस है तो आप लिख सकते हैं तीन अनुपात दस। तो देख लीजिए यानी कि तीन अनुपात दस कहां पर है, तो बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न सात नंबर, यदि ए बराबर टू बी बराबर थ्री सी है तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर क्या होगा। तो क्या दिया हुआ है, ए बराबर टू बी दिया हुआ है, बराबर में थ्री सी दिया हुआ है और ज्ञात करना है ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर क्या होगा। तो आपको क्या करना है, किसी एक रूप में लेके चलना है, या तो ए के रूप में लेके चलना है, या बी के रूप में लेके चलना है, या सी के रूप में लेके चलना है। तो यहाँ पर बराबर में दिया हुआ है, इसका मतलब आप लिख सकते हैं ए बराबर टू बी ले सकते हैं या ए बराबर थ्री सी भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बी के रूप में चेंज कर रहा हूँ, यानी कि सभी को बी के रूप में लेके चलेंगे। तो ए के जगह में टू बी रख देंगे। अब आपको इसको बराबर में लेके चलना है, कितना है, टू बी बराबर थ्री सी है, तो यहां से सी का वैल्यू निकालेंगे, तो सी का वैल्यू निकालेंगे तो थ्री चला जाएगा इसके बटे में, तो क्या हो जाएगा, यानी कि टू बी बटे थ्री हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, ए का वैल्यू यहाँ पर रख देना, यानी कि बी के रूप में चेंज करें तो सभी के सभी बी के रूप में चेंज हो जाएगा। ए के जगह में क्या रखना है, यानी कि टू बी रखना है, तो यहाँ पर टू बी रख दिए और यहाँ पर पहले से बी है और सी के जगह में क्या लेना है, यानी कि यहाँ पर आपको रखना है टू बी बटे में थ्री रखना है। अब आपको क्या करना है, सभी में बी है तो बी को हटा देना है, तो कितना हो जाएगा, यानी कि दो अनुपात यहाँ पर एक हो जाएगा और यहाँ पर अनुपात में कितना है, यानी कि दो बटे तीन है। अब आपको क्या करना है, जैसे इसके बटे में कुछ नहीं तो एक है, इसके बटे में कुछ नहीं तो एक है। अब सभी का एलसीएम लेंगे नीचे वाला का, तो एलसीएम कितना होगा, तीन होगा। अब तीन से सभी में गुना कर देंगे तो तीन से इसमें गुना करेंगे तो छह हो जाएगा, तीन से इसमें गुना करेंगे तो कितना होगा, तीन ही रह जाएगा, और इसमें तीन से गुना करेंगे, यहाँ पर तीन रखेंगे तो तीन तीन कट जाएगा, तो यहाँ पर दो रह जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर आ चुका है, यानी कि कितना है, छः अनुपात तीन अनुपात दो। तो देख लीजिए कहाँ पर है, छः अनुपात तीन अनुपात दो, यानी कि सी ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगर एक बार अच्छा से सीख लेंगे, समझ लेंगे, तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न आठ नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है, तो इसमें क्या पूछ रहा है, चार आठ सात और प्रश्न चिन्ह का चतुर्थानुपात क्या होगा। तो आप इसको लिख सकते हैं, जैसे कितना दिया हुआ है, तो आप लिख सकते हैं चार बटे आठ बराबर में सात बटे प्रश्न चिन्ह, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। अब इसको गुना करेंगे और इसको गुना करेंगे, तो इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, यानी कि चार गुने यहाँ पर प्रश्न चिन्ह और इसको गुना करेंगे तो आठ गुने सात हो जाएगा, और इसका वैल्यू निकालना है तो क्या होगा, चार उधर में चला जाएगा, यानी कि आठ गुने सात और बटे में चार, तो चार दूना आठ हो जाएगा और सात दूना चौदह, यानी कि प्रश्न चिन्ह के जगह में क्या होगा, चौदह होगा। देख लीजिए तो चौदह कहाँ पर है, सी ऑप्शन सही है। तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है और आज का जितना भी प्रश्न है कहीं ना कहीं एग्जाम में आया हुआ है, तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है। किसी प्रश्न को आपको छोटा नहीं समझना है, पहले आपको समझ लेना है कि सॉल्व कैसे करना है, सॉल्व होगा या नहीं होगा। अगला प्रश्न नौ नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात एक तथा योगफल बहत्तर है, दोनों संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। यहाँ पर दोनों संख्याओं का अंतर ज्ञात करना है। सबसे पहले दोनों संख्या ज्ञात करना होगा। तो अनुपात में कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात एक दिया हुआ है और योगफल मालूम है, तो आपको क्या करना है, अनुपात का योग लेके चलना है। तो ये दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो चार में आपको क्या लेके चलना है, यानी कि योगफल दिया हुआ है बहत्तर, तो आपको बहत्तर लेके चलना है, लेकिन आपको एक में निकालना है तो चार से डिवाइड करेंगे तो अठारह चौके बहत्तर हो जाएगा, यानी कि एक में कितना है अठारह है, तो अठारह से इसमें गुना कर देंगे तो संख्या मालूम हो जाएगा, अठारह तिया चौवन, और यहाँ पर कितना हो जाएगा तो अठारह एकम अठारह, यानी कि दोनों संख्या इतना है। अब आपको अंतर करना है, तो अंतर के लिए क्या करना है, चौवन में अठारह घटा देना है, तो देख लीजिए कितना होगा, एक दाएं दस, तो कितना हो जाएगा, यानी कि चौदह, चौदह में आठ घटाएंगे तो आठ छः चौदह होता है, तो यहाँ पर छः होगा और यहाँ पर चार बच गया है, चार में एक घटाएंगे तो तीन, यहाँ पर छत्तीस आ गया, यानी कि इसका आंसर कितना है, छत्तीस है। तो देख लीजिए छत्तीस कहाँ पर है, बी ऑप्शन सही है। एक तरीका और भी समझना है, समझने का कोशिश कीजिएगा, एक बार सीखना है, समझना है, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर अनुपात दिया हुआ है कितना है, तीन अनुपात एक है और योगफल दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, जैसे पहली संख्या निकालना है तो आपको क्या करना है, योगफल बटे ये दोनों को जोड़ के नीचे में रखना है, तो यहाँ पर चार होगा और गुने में जिसका निकालना है उसी से गुना करेंगे। अगर इसका वैल्यू निकालना है तो यहाँ पर इससे गुना कर देंगे, तो देख लीजिए क्या हो जाएगा, यानी कि अठारह चौके बहत्तर और अठारह तिया चौवन, यानी कि पहली संख्या आ गया। अगर दूसरी संख्या निकालना हो तो क्या करना है, वही काम करना है, बहत्तर बटे चार और गुने में जिसका निकालना है उसी से गुना करेंगे, तो इसका वैल्यू निकालना है तो एक से यहाँ पर गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, यानी कि अठारह चौके बहत्तर सिर्फ और सिर्फ अठारह। तो देख लीजिए यहाँ पर भी वही चीज आ गया। तो अंतर पूछा है, यानी कि संख्या मालूम हो चुका है और अंतर पूछा है, तो ये दोनों का अंतर कर देना है, तो कितना आ जाएगा, यानी कि छत्तीस। तो इस तरीके से आपको सीखना होगा, समझना होगा। एक तरीका और सीख लीजिए, अनुपात में कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात एक दिया हुआ है, तो आप एक्स वाई जेड मान के चल सकते हैं। तो पहली संख्या कितना होगा, थ्री एक्स होगा, हम एक्स मान के चल रहे हैं, तो दूसरी संख्या x होगा, यानी कि इसमें x से गुना करेंगे तो x होगा और इसमें x से गुना करेंगे तो थ्री एक्स होगा, यानी कि पहली संख्या इतना है, दूसरी संख्या इतना है और योगफल दिया हुआ है बहत्तर। तो आपको क्या करना है, इसको जोड़ के लेना है। अगर ये दोनों को जोड़ेंगे तो योगफल कितना होगा, बहत्तर के बराबर होगा। तो आपको इस तरीके से प्लस में लेना है और बराबर में बहत्तर लेना है। यहाँ से आपको सबसे पहले x का वैल्यू निकालना है, तो इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा और इधर में बहत्तर है, तो x का वैल्यू निकालेंगे तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, बहत्तर बटे चार होगा, तो चार से काटेंगे तो अठारह चौके बहत्तर, यानी कि x बराबर आ गया है अठारह। तो अठारह से इसमें गुना कर देंगे तो अठारह तिया चौवन, यानी कि पहली संख्या मालूम हो चुका है अठारह, यानी कि x का वैल्यू अठारह आ गया, यानी कि दूसरी संख्या मालूम हो चुका है अठारह। तो आपको क्या करना है, अंतर ज्ञात करना है, तो इसमें इसको घटा लेना है, तो कितना आएगा छत्तीस। तो इस तरीके से आपको सीखना है, समझना है। एक बार सीख लीजिए, समझ लीजिए, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न दस नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। एक बैग में 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है। यदि उनका कुल मूल्य 180 रुपया हो तो उसमें 10 पैसे के कितने सिक्के होंगे। तो यहाँ पर सिक्कों का अनुपात दिया हुआ है और टोटल मूल्य दिया हुआ है, तो आपको हमेशा एक जैसा में बदलना है, एक जैसा में रखना है। एक जैसा का मतलब क्या समझना है सबसे पहले। तो यहाँ पर टोटल मूल्य दिया हुआ है 180 रुपया और अनुपात जो दिया हुआ है सिक्कों का अनुपात है, तो आपको एक जैसा में रखना है। तो एक जैसा में रखने के लिए हमेशा अनुपात को चेंज करेंगे। जैसे यहाँ पर टोटल मूल्य कितना दिया हुआ है, 180 रुपया दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, अनुपात को भी रुपया में बदलना होगा, क्योंकि अनुपात जो दिया हुआ है सिक्कों का अनुपात दिया हुआ है, तो आपको रुपया में बदलना है, क्योंकि टोटल रुपया दिया हुआ है 180।
अस्सी रुपया। तो अनुपात कितना है, एक अनुपात दो अनुपात तीन दिया हुआ है, यानी कि सिक्कों का अनुपात है। यहाँ पर 25 पैसा का सिक्का है, यहाँ पर 10 पैसा का सिक्का है और यहाँ पर 5 पैसा का सिक्का है। अब रुपया में कैसे बदलेंगे, 25 पैसा का चार सिक्का रहेगा तब एक रुपया होता है। तो आपको 25 पैसा का सिक्का को अगर रुपया में बदलना हो तो चार से डिवाइड करना होगा। यहाँ पर 10 पैसा का है तो 10 पैसा का 10 सिक्का रहेगा तब एक रुपया होता है। तो रुपया में बदलने के लिए आपको क्या करना होगा, 10 पैसा का सिक्का को 10 से डिवाइड करना होगा। अब यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर 5 पैसा का सिक्का है, पांच पैसा का बीस सिक्का रहेगा तब एक रुपया होता है। तो पांच पैसा का सिक्का को अगर रुपया में बदलना हो तो बीस से डिवाइड करना होगा। तो यहाँ पर बीस से डिवाइड करेंगे तो सभी रुपया में बदल चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको बट्टा में लेके नहीं चलना है। तो सबसे पहले इसका एलसीएम निकालना होगा, यानी कि नीचे में जो भी संख्या है उसका एलसीएम निकालना है। तो कितना है, चार है, इसके बाद दस है, इसके बाद बीस है। तो सबसे पहले दो से डिवाइड करते हैं, दो दूना चार, दो पचे दस और दस दूना बीस। इसके बाद फिर से दो से डिवाइड करते हैं तो दो एकम दो हो जाएगा, पाँच डिवाइड नहीं होगा, और दो पचे दस। इसके बाद फिर से पाँच से डिवाइड करते हैं तो पाँच एकम पाँच, यहाँ तो एक ही रह जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, यानी कि एलसीएम कितना आ जाएगा, तो पाँच दूना दस, दस दूना बीस, यानी कि एलसीएम आ गया बीस। तो सभी में बीस से गुना कर देंगे, तो इसमें बीस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार पचे बीस, यानी कि यहाँ पर पाँच बचेगा। इसमें बीस से गुना करेंगे तो दस से कटेगा, दस दूना बीस और दो दूना चार, यानी कि यहाँ पर चार होगा। इसके बाद यहाँ पर 20 से गुना करेंगे तो 20 20 कट जाएगा, यानी कि यहाँ पर तीन, यानी कि ये जो अनुपात आया है रुपया का अनुपात आया है और टोटल रुपया दिया हुआ है। आपको क्या ज्ञात करना है, तो उसमें 10 पैसे के कितने सिक्के होंगे। तो आपको यहाँ पर टोटल मूल्य दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, टोटल मूल्य बटा अब अनुपात में जो भी संख्या है उसको जोड़ के यहाँ पर बटे में रखना है। तो कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ तीन बारह, यानी कि यहाँ पर बारह, और गुने में जिसका निकालना है उसी से गुना करना है। तो दस पैसा का कितना सिक्का होगा, तो दस पैसा वाला कौन सा है, यानी कि ये वाला है। तो यहाँ पर देख लीजिए, अब आपको इसको लेके चलना है। तो यहाँ पर कितना है, चार है, तो चार से गुना कर देना है, चार तिया बारह। अब आपको समझना है, तीन से काट लेते हैं सबसे पहले, तो तीन छक अठारह, यानी कि साठ आ गया। अब आपको समझना है अनुपात जो हम लोग यूज किए हैं ये रुपया में है और यहाँ पर टोटल रुपया हम लोग यूज किए हैं। तो यहाँ पर अभी जो आ रहा है दस पैसा का टोटल रुपया आ रहा है। अब यहाँ पर आपको समझना है कि दस पैसा का जो सिक्का है वो रुपया में कितना है, यानी कि साठ रुपया है। तो टोटल सिक्का कितना हो जाएगा, एक रुपया में दस सिक्का होगा तो साठ रुपया में कितना होगा, यानी कि दस से गुना करना होगा। तो देख लीजिए क्या हो जाएगा, यानी कि छह सौ हो जाएगा। तो देख लीजिए छह सौ कहाँ है, सी ऑप्शन सही है।
तो इस तरीके से आपको सीखना है, समझना है। अगर एक बार अच्छा से सीख लेंगे, समझ लेंगे तो आप इसी प्रश्न को फास्ट कैलकुलेशन कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में आंसर आ जाएगा। लेकिन एक बार अच्छा से सीखना होगा, समझना होगा। अगर कहीं पर समझने में प्रॉब्लम हुआ है तो कमेंट में लिख के बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।